How to fix Canarites App Not Responding and Black Screen Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Canarites App के ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों कभी-कभार ऐप के अंदर पे इस तरीके का प्रॉब्लम हो ही जाते हैं जब हमारे ऐप में कोई बग आ जाते हैं, जब हमारे एप्लीकेशन, अ, उसका जो डेटा है ऐप डेटा वो करप्ट हो जाते हैं या फिर कोई एरर हो जाते हैं तो उसमें प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। और जब हमारे ऐप अंदर से क्रैश करते हैं तभी दोस्तों हमें इस तरीके का प्रॉब्लम देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे सॉल्व होगा प्रॉब्लम, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो अच्छी बात है। अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है तो दोस्तों आपको जाना है Play Store and then search कर देना है अपना Canarites App. सर्च करने के बाद आपको ये ऐप को अपडेट करना होगा, क्योंकि ऐप अपडेट करने से आपका ऐप मिसबिहेविंग प्रॉब्लम सॉल्व होगा, app data corrupt problem solve होगा और ऐप के रिलेटेड लेटेस्ट फीचर आपको मिल जाएगा और जो भी प्रॉब्लम है ऐप में वो सब कुछ फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप पहले तो ऐप को अपडेट करें एंड देन मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए एंड देन रीचेक करके देखिए। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है अपडेट के बाद में तो अच्छी बात है, और दोस्तों हो जाना भी चाहिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व, क्योंकि मैंने खुद से भी देखा है कि प्रॉब्लम जो है यहाँ पे सॉल्व हो जाता है आफ्टर द अपडेट। लेकिन अपडेट के बाद भी अगर सॉल्व नहीं होता है प्रॉब्लम तो आपको जाना है सेटिंग, उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप एंड नोटिफिकेशन मिलेगा तो उसमें जाइए। दोस्तों ऐप एंड नोटिफिकेशन के जगह पर आपको manage app, install app, app management, app manager करके ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पे जाके आपको Canarites App को ओपन करना है। उसके बाद ऐप को फोर्स स्टॉप करते हुए आपको स्टोरेज यूजर्स पर जाना है, क्लियर स्टोरेज ओके कर देना है। ओके करने के बाद बैक करना है। बैक करने, करने के बाद आपको परमिशंस अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको मोबाइल डेटा यहाँ पे एक्सेस वगैरह कर देना है, ठीक है। मेक श्योर आपका मोबाइल डाटा वगैरह एक्सेस रहे ऐप के अंदर पे। उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करें एंड देन चेक करके देखिए दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। इतना सॉल्यूशन करने के बाद में दोस्तों आ, कई सारे लोगों का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन बाय एनी चांस अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते ये सॉल्यूशन करने के बाद भी, तो दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर और ऐप को जो है रीइंस्टॉल कर देना है। पहले तो आप अनइंस्टॉल बटन पे क्लिक कीजिए, अनइंस्टॉल पे क्लिक कीजिए। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करते हुए जाइए और दोस्तों सिस्टम को अपडेट कीजिए। तो यहाँ पे मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट। तो सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह कर लेने के बाद आपको जाके री इंस्टॉल कर लेना है ऐप को। प्ले स्टोर से आपको री इंस्टॉल करना पड़ेगा और ये करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जब हमारा ऐप काम नहीं करते हैं अच्छे तरीके से तो वो सॉफ्टवेयर की वजह से भी होते हैं। दोस्तों कोई ऐप जो है हमारे सॉफ्टवेयर में अच्छे से रन नहीं कर पाते और चल नहीं पाते, ठीक है, और सपोर्ट नहीं करते, तो उसके वजह से दोस्तों क्या होता है, उस तरीके का ऐप जो है हमारे मोबाइल पे काम नहीं करते हैं बिल्कुल भी परफेक्ट तरीके से, ठीक है। तो उसको फिक्स करना होगा और फिक्स करना ज़रूरी है। तो इसी तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व होगा और आप ऐप को यूज़ कर पाओगे। तो दोस्तों कैनराइट्स ऐप सॉल्यूशन ये है, आप इस सॉल्यूशन को फॉलो करके प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.